करोड़ों की जमीन की धोखाधड़ी के मामले में EOW Indore ने केस दर्ज किया है। विजयनगर इलाके में इस जमीन पर होटल में हिस्सेदारी देने के नाम पर किसान जगदीश पालीवाल के साथ धोखा किया गया था। hotel wow जिस जमीन पर बना है वो कूट रचित दस्तावेजों में अपने नाम कर ली गई थी। फरियादी किसान जगदीश पालीवाल की शिकायत पर FIR दर्ज की गई है। देखिए।
इंदौर के विजयनगर इलाके में ये आलीशान होटल जिस जमीन पर बना है, उसे होटल संचालकों ने कूटरचित दस्तावेजों के जरिए अपने नाम करा लिया था। इसी धोखाधड़ी के मामले में EOW ने फरियादी किसान जगदीश पालीवाल की शिकायत पर केस दर्ज किया है, जिसमें तुलसीदास मनवानी, गिरीश मतलानी, चांदनी मतलानी और हीना वाधवानी समेत तत्कालीन IDA अधिकारियों को भी आरोपी बनाया गया है।
जो शिकायत थी वो IDA द्वारा अलाट भूखंड की लीज डीड गलत तरीके से ट्रांसफ़र करने की शिकायत थी। उस पर जांच की गई। जांच के उपरांत प्रथम दृष्टया अपराध होना सिद्ध पाया है, जिस पर से अपराध 420, 467, 468 और 471 भारतीय दंड विधान एवं भ्रष्टाचार निवारण अधिनियम के तहत दर्ज किया गया है।
फरियादी जगदीश पालीवाल नीमच के रहने वाले हैं। वो पिछले कई सालों से अपनी जमीन वापस पाने के लिए लड़ाई लड़ रहे थे, लेकिन आरोपियों के रसूखदार होने के चलते उन्हें कामयाबी नहीं मिल पा रही थी। अब FIR के बाद उन्हें इंसाफ की उम्मीद जागी है।
इंदौर विकास प्राधिकरण में ही समस्त सबूत मौजूद हैं जिनके द्वारा इनका अपराध सिद्ध हो रहा है, उसके बावजूद भी 3 साल तक मेरी सुनवाई नहीं हुई।
मामले में EOW ने भले ही केस दर्ज कर लिया हो, लेकिन पीड़ित किसान जगदीश पालीवाल को अब भी डर है कि कहीं इंसाफ से वो वंचित न रह जाएं। पालीवाल हाईकोर्ट की निगरानी में पूरी जांच कराना चाहते हैं। रवि सिसोदिया, IBC24, Indore.